हेलो दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित पशु परिचर भर्ती परीक्षा 2024 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार भाग ब में पशुपालन से संबंधित जो जो टॉपिक सिलेबस में दे रखे हैं उन सभी टॉपिकों के अपन क्रम वाइज अति महत्वपूर्ण प्रश्न है वो पढ़ते हुए चलेंगे टॉपिक वाइज। दोस्तों, अपनी दो क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है, आज अपनी तीसरे नंबर की क्लास है। टॉपिक का नाम है दुग्ध दोहन स्वच्छ दूध उत्पादन। दोस्तों, यह आज अपना तीसरा नंबर का टॉपिक है और इस टॉपिक से संबंधित आज मैं आपको टॉप सौ प्रश्न है वो करवाने वाला हूँ। प्रश्न बहुत शानदार है, पूरा का पूरा टॉपिक है वो आपका क्लियर हो जाएगा और भाग ब के लिए दोस्तों ये सर्वोत्तम प्रश्न है, इनसे बाहर कुछ नहीं जाएगा। अगर आपने पिछली दो क्लासें नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा पशु परिचर भाग ब टॉपिक वाइज प्रश्न के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिलेगा, तो आप वहाँ जाकर पिछली जो क्लासें हैं वो ज़रूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अपना इसमें तीसरा नंबर का टॉपिक। देखिए, टोटल दस टॉपिक है भाग ब में, जो पैंतालीस प्रश्न उसी में से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप वो 45 प्रश्न सही करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको रोजाना हमारे साथ में चलना होगा। देखिए, पहला प्रश्न, दुग्धशाला में कलई किए गए बर्तनों को धोने में प्रयुक्त होता है। दुग्धशाला में कलई किए गए कलई किए गए बर्तनों को धोने में प्रयुक्त होता है। तो दोस्तों बताइए कौन सा पदार्थ है वो प्रयुक्त होता है? तो वो होता है दोस्तों सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग किया जाता है कलई किए गए बर्तनों को धोने में। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, कौन सा मौसम का दूध उत्पादन का परिणाम नहीं है? कौन सा मौसम का दूध उत्पादन का परिणाम नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कीमत में मौसमी उतार चढ़ाव, अतिरिक्त विनिर्माण क्षमता, वसंत ऋतु में अत्यधिक दूध उत्पादन। तो दोस्तों ये सभी है, ये मौसम का दूध उत्पादन का परिणाम है, ये नहीं है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए, कीमतों में मौसमी उतार चढ़ाव, अतिरिक्त विनिर्माण और वसंत ऋतु में अतिरिक्त दूध उत्पादन, ये सभी मौसमी दूध उत्पादन के परिणाम है, ठीक है। तो यहाँ पे नहीं है तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दही तैयार करने के लिए दूध में अम्लीयता का प्रतिशत होना चाहिए। दही तैयार करने के लिए दूध में अम्लीयता का प्रतिशत होना चाहिए। तो दोस्तों अम्लीयता का प्रतिशत होना चाहिए तो ये होना चाहिए दोस्तों जीरो पॉइंट दस प्रतिशत, जीरो पॉइंट दस प्रतिशत होना चाहिए। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, याद रखना जीरो पॉइंट दस प्रतिशत अम्लीयता का प्रतिशत होना चाहिए। नेक्स्ट आगे देखिए, दूध में कौन से दो विटामिन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं? दोस्तों दूध में कौन से दो विटामिन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं? तो दोस्तों देखिए इसमें विटामिन ए और डी, विटामिन ए और डी ये वसा में घुलनशील होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ए और डी है, ये दो विटामिन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बकरी के दूध में वसा का औसत प्रतिशत होता है। बकरी के दूध में वसा का औसत प्रतिशत होता है, तो दोस्तों ये औसत प्रतिशत होता है चार से पाँच प्रतिशत, चार से पाँच प्रतिशत होता है। तो यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चार से पाँच प्रतिशत। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखिए दोस्तों, मशीन द्वारा दुग्ध दोहन विधि का दोष है। मशीन द्वारा दुग्ध दोहन विधि का दोष है, तो दोस्तों वो कौन सा है? मशीन द्वारा दुग्ध दोहन विधि का दोष है तो वो कौन सा है? तो दोस्तों वो है यदि समय पर मशीन बंद न हुई तो खून भी निकल आएगा। ये दोष है दोस्तों दुग्ध दोहन विधि का, ठीक है, मशीन द्वारा। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, याद रखना। नेक्स्ट आगे देखिए, यहाँ पे कोलोस्ट्रम में सामान्य दूध की तुलना में किस पोषक तत्व, पोषक तत्व का प्रतिशत अधिक होता है? कोलोस्ट्रम में सामान्य दूध की तुलना में किस पोषक तत्व का प्रतिशत अधिक होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रोटीन, खनिज और विटामिन ए। ठीक है दोस्तों, सामान्य दूध की तुलना में किस पोषक, किस पोषक तत्व का प्रतिशत अधिक होता है कोलोस्ट्रम में? तो दोस्तों प्रोटीन, खनिज और विटामिन ए का प्रतिशत है वो अधिक रहता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर ये बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गाय या भैंस में प्रसव के तुरंत बाद प्रथम दूध क्या कहलाता है? बताइए, गाय या भैंस के ब्याने के बाद जो तुरंत जो प्रथम दूध होता है उसको क्या कहते हैं? उसको दोस्तों खीस कहते हैं। क्या कहते हैं? खीस। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक अच्छे दूध के विकल्प में न्यूनतम कितना क्रूड प्रोटीन होना चाहिए? एक अच्छे दूध के विकल्प में न्यूनतम कितना क्रूड प्रोटीन होना चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चौबीस प्रतिशत। कितना? चौबीस प्रतिशत। तो यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा चौबीस प्रतिशत। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दस नंबर का प्रश्न है, वेदों में अमृत की संज्ञा दी गई है। वेदों में अमृत की संज्ञा है वो किसे दी गई है? तो दोस्तों ये गाय के दूध को वेदों में अमृत की संज्ञा दी गई है दोस्तों, गाय के दूध को। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, डेयरी गाय को दुग्ध दोहन से धोते समय किस प्रकार के साबुन से बचना चाहिए? बताइए। डेयरी गाय को दुग्ध दोहन से धोते समय यानी कि दूध दूध निकालते समय किस प्रकार के साबुन से बचना चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डिटर्जेंट के साथ साबुन। डिटर्जेंट के साथ साबुन से दोस्तों बचना चाहिए। ठीक है दोस्तों, दुग्ध धोने से पहले पिछले हिस्से जांघों और थन को अच्छी तरह से धोना चाहिए। ठीक है, और धोने के लिए डिटर्जेंट साबुन से बचने की सलाह दी जाती है दोस्तों। तो यहाँ पर अपना डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे गाय के अयन में एकत्रित दूध के थनों द्वारा बाहर निकलने निकालने की क्रिया कहलाती है। गाय के अयन में एकत्रित दूध के थनों द्वारा बाहर निकालने की क्रिया कहलाती है, तो वो क्या कहलाती है? तो दोस्तों वो कहलाती है दुग्ध दोहन क्रिया। दुग्ध दोहन क्रिया। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? बताइए, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है 26 नवंबर को। 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस है वो मनाया जाता है। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए, भारतीय गाय साहिवाल की औसत उत्पादकता है। भारतीय गाय साहिवाल की औसत उत्पादकता है, तो वो औसत उत्पादकता क्या है? तो वो है दोस्तों बताइए। देखिए दूध की, दूध जो लीटर है वो ब्यांत की मैं बात करूं तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बारह सौ सत्रह किग्रा ब्यांत, ठीक है, ये औसत उत्पादकता है भारतीय गाय साहिवाल की। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, भारतीय गायों का आ, ये दूध लीटर ब्यांत है, ठीक है, औसत उत्पादकता वो है बारह सौ सत्रह किग्रा प्रति ब्यांत। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे आ, छोटे थम वाले पशुओं में दूध की आखिरी धारों को निकालने के लिए काम में ली जाने विधि, काम में ली जाने वाली विधि है। बताइए, छोटे थन वाले पशुओं में दूध की आखिरी धारों को निकालने के लिए काम में ली जाने वाली विधि है, तो वो विधि कौन सी है? तो दोस्तों वो विधि है चुटकी विधि। ठीक है, कौन सी विधि है? चुटकी विधि। चुटकी से दूध निकालते हैं ना, अंतिम बचा हुआ होता है वो। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, डेयरी गाय का शुष्क काल होता है। डेयरी गाय का शुष्क काल होता है, तो दोस्तों ये होता है दो माह है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दो माह है। आगे देखिए, ब्याने के बाद गाय कितने महीने तक दूध देती है? ब्याने के बाद गाय कितने महीने तक दूध देती है? तो दोस्तों ये देती है दस महीने तक दूध देती है दोस्तों गाय ब्याने के बाद। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, निम्न में से किसे मशीन मिल्किंग का हृदय कहा जाता है? बताइए किसे मशीन मिल्किंग का हृदय कहा जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है पल्सेटर को। दोस्तों पल्सेटर को आ, मशीन मिल्किंग का हृदय कहा जाता है। और ये एक क्या है, उपकरण है जो हवा के दबाव को समय समय पर बदलता रहता है। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा दूध में संक्रमण का स्रोत नहीं है? बताइए निम्नलिखित में से कौन सा दूध में संक्रमण का स्रोत नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धोखा। ठीक है, धोखा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, धोखा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे दुग्धशाला में बर्तनों की सफाई करते हैं, दुग्धशाला में बर्तनों की सफाई करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गर्म जल से, गर्म जल से दोस्तों दुग्धशाला में बर्तनों की सफाई करते हैं। तो यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस विधि से दूध दोहना किया जाता है? बताइए कौन सी विधि से दूध दुहना किया जाता है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, मशीन से दूध निकालना, हाथ से दूध निकालना, हिलना, हाथ से दूध दोहना और मशीन से दूध दोहना। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ये दूध निकालने की विधियाँ हैं। ठीक है, आगे देखिए, राजस्थान में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध उपलब्धता है। राजस्थान में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध उपलब्धता है, तो दोस्तों वो है 408 ग्राम, 408 ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध उपलब्धता है। तो यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वैधानिक मानक के अनुसार मक्खन में कम से कम वसा का अंश होता है। वैधानिक मानक के अनुसार मक्खन में कम से कम वसा का अंश होता है, तो दोस्तों वसा का अंश होता है वो होता है 80 प्रतिशत। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, 80 प्रतिशत। आगे देखिए, दूध का पीएच मान होता है, तो दोस्तों दूध का जो पीएच मान होता है वो होता है दोस्तों 6.6। ठीक है, दूध का पीएच मान कितना होता है? 6.6 होता है। यहाँ पर अपना इसमें right answer B number option हो जाएगा। आगे देखिए, भैंस के दूध में पानी का प्रतिशत कितना होता है? भैंस के दूध में पानी का प्रतिशत कितना होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 87 से 90 प्रतिशत। 87 से 90 प्रतिशत है ये भैंस के दूध में पानी का प्रतिशत होता है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, नए पैदा हुए बछड़ों को, बछड़े को खीस कितने दिन तक पिलानी चाहिए? दोस्तों नए पैदा हुए बछड़े को खीस कितने दिनों तक पिलानी चाहिए? तो दोस्तों दस दिनों, दस दिनों तक है वो खीस है वो पिलानी चाहिए। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है जब एक बछड़े को दूध से बदल दिया जाता है या दूध को पानी और सूखे चारे में बदल दिया जाता है? बताइए उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है जब एक बछड़े को दूध से बदल दिया जाता है, दूध को पानी से और सूखे चारे में बदल दिया जाता है। तो दोस्तों उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? उस प्रक्रिया को दोस्तों दूध छुड़ाना कहते हैं। क्या कहते हैं? दूध छुड़ाना। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, दूध छुड़ाना कहते हैं। आगे देखिए, भदावरी भैंस के दूध में कितने प्रतिशत वसा होती है? भदावरी भैंस के दूध में कितने प्रतिशत वसा होती है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है बारह से चौदह प्रतिशत वसा होती है। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बारह से चौदह प्रतिशत। आगे देखिए, मलाई रहित दूध से कौन सा घटक अधिकांशतः निकल जाता है? मलाई रहित दूध से कौन सा घटक अधिकांशतः निकल जाता है? तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है मोटा। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मोटा। देखिए मलाई रहित दूध मूलतः वसा का कम प्रतिशत वाला दूध होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। मलाई रहित दूध से कौन सा घटक अधिकांशतः निकाल दी, निकाल दिया जाता है? तो दोस्तों वो है मोटा, ठीक है। मलाई रहित दूध बनाने के लिए सामान्य दूध से वसा हटा दी जाती है, ठीक है। तो यानी कि वसा है वो निकाल दी जाती है दोस्तों इसमें। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पूर्ण दूध के दही में लैक्टिक अम्ल, अम्ल का प्रतिशत होता है। पूर्ण दूध के दही में लैक्टिक अम्ल का प्रतिशत होता है। तो दोस्तों लैक्टिक अम्ल का प्रतिशत होता है जीरो पॉइंट छः से एक पॉइंट एक तक, ठीक है। तो ये लैक्टिक अम्ल का प्रतिशत होता, हो, होता है पूर्ण दूध के दही में। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गर्मियों में दूध में पैदा होने वाला बैक्टीरिया है, तो वो कौन सा बैक्टीरिया है? तो वो है दोस्तों इसमें कोलीफार्म, ठीक है, याद रखना कोलीफार्म। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, याद रखना। आगे देखिए, दूध दोहने की सर्वोत्तम विधि है। दूध दोहने की सर्वोत्तम विधि है तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों पूर्ण हस्त विधि। कौन सी? पूर्ण हस्त विधि। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पूर्ण हस्त विधि। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कारक है दूध की चिपचिपाहट को प्रभावित नहीं करता है? निम्नलिखित में से कौन सा कारक है दूध की चिपचिपाहट को प्रभावित नहीं करता है? तो दोस्तों ये प्रभावित नहीं करता है किसको? तो दोस्तों देखिए, दूध का तापमान और उम्र को निर्भर करता है, प्रोटीन की स्थिति और एकाग्रता को निर्भर करता है, वसा की स्थिति और सांद्रता को प्रभावित करता है, ठीक है, लेकिन बिगाड़ना को प्रभावित नहीं करता दोस्तों, ये दूध की चिपचिपाहट को प्रभावित नहीं करता, ठीक है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिगाड़ना, ठीक है, याद रखना। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे छोटे थन वाली गाय के दुग्ध दोहन प्रयुक्त होती है, बताइए। तो अभी बताया था मैंने आपको, चुटकी विधि से दूध निकाल सकते हैं, यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, एक लीटर दूध के निर्माण के लिए थन के माध्यम से आवश्यक रक्त की मात्रा होती है, बताइए। एक लीटर दूध के निर्माण के लिए थन के माध्यम से आवश्यक रक्त की मात्रा होती है, तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है यहाँ पर है 800 से 900 लीटर, 800 से 900 लीटर। तो यहाँ पर अपना सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, याद रखना। एक लीटर दूध के निर्माण के लिए 800 से 900 लीटर रक्त की आवश्यकता होती है, आमतौर पर 850 लीटर खून खर्च होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे दूध के गंदे बर्तनों में सबसे पहले रहने वाला जीव कौन सा है? दूध के गंदे बर्तनों में सबसे पहले रहने वाला जीव कौन सा है? तो दोस्तों वो जीव है स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस, स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस ये दोस्तों दूध के गंदे बर्तनों में सबसे पहले रहने वाला जीव है। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दुग्ध शर्करा है, दुग्ध शर्करा है तो दोस्तों ये क्या है? तो दोस्तों ये लैक्टोस, तो यहाँ पर अपना लैक्टोस है, ये दूध की शर्करा है, तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, दही निर्माण में दूध के जामन कितने तापमान पर मिलाया जाता है? दही निर्माण में दूध के जामन कितने तापमान पर मिलाया जाता है? तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है 21 डिग्री सेल्सियस पर, 21 डिग्री सेल्सियस पर। तो यहाँ पर अपना इसमें यानी कि दूध में जामन है वो 21 डिग्री सेल्सियस पर मिलाया जाता है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, हाथों द्वारा दुग्ध दोहन की सर्वोत्तम विधि है, तो वो विधि है वो है दोस्तों पूर्ण हस्त दोहन विधि। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए एक एक प्रश्न है वो महत्वपूर्ण है, टेस्ट आपको ये पूरा देना है, ठीक है, चाहे वो प्रश्न का जो लेवल है वो डाउन है, चाहे वो प्रश्न का लेवल है वो हाई है, या यहाँ पे आपको सब तरह के प्रश्न मिल रहे हैं, ठीक है। तो आपका बेसिक भी क्लियर हो जाएगा और आपका डीप भी क्लियर हो जाएगा उसमें, ठीक है। आगे देखिए 40 नंबर का प्रश्न है, संपूर्ण दूध के दही में लैक्टोज का प्रतिशत होता है। संपूर्ण दूध के दही में लैक्टोज का प्रतिशत होता है, तो दोस्तों लैक्टोज का प्रतिशत होता है 4.6 से 5 प्रतिशत, ठीक है, संपूर्ण दूध के दही में लैक्टोज का प्रतिशत होता है चार पॉइंट छः से पाँच प्रतिशत होता है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किस दुग्ध दोहन विधि द्वारा थनों में गांठ पड़ने का भय रहता है? किस दुग्ध दोहन विधि द्वारा थनों में गांठ पड़ने का भय रहता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अंगूठे द्वारा। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अंगूठे द्वारा। नेक्स्ट आगे देखिए, यहाँ पे ब्याने के बाद गाय जो पहला दूध देती है उसे क्या कहा जाता है? ब्याने के बाद गाय जो पहला दूध देती है उसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे कोलोस्ट्रम कहा जाता है। यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, कोलोस्ट्रम कहा जाता है। आगे देखिए, यहाँ पे निम्नलिखित में से दूध की उपस्थिति पर समरूपीकरण का क्या प्रभाव पड़ता है? निम्नलिखित में से दूध की उपस्थिति पर समरूपीकरण का क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों वो प्रभाव पड़ता है सफ़ेद रंग का दिखना, सफ़ेद रंग का दिखना। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, पशुओं में दुग्ध श्रावण काल यानी कि स्तनपान अवधि है। बताइए, पशुओं में दुग्ध श्रवण काल यानी कि स्तनपान की अवधि है तो वो है दोस्तों एक सौ पचानवे दिन, ठीक है। और अधिकतम अवधि है वो है तीन सौ पाँच दिन, ठीक है। दूध यानी कि ब्याने के बाद दूध उत्पादन की अवधि को स्तनपान अवधि के रूप में जाना जाता है और इष्टतम स्तनपान अवधि है वो तीन सौ पाँच दिन है। यदि इस अवधि को छोटा कर दिया जाए तो दूध उत्पादन, डेयरी पशुओं का प्रजनन और फार्म रिकॉर्ड है वो कम हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन सौ पाँच दिन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, तीन सौ पाँच दिन, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दूध की शुद्धता किसके द्वारा नापी जाती है? दूध की शुद्धता किसके द्वारा नापी जाती है? तो दोस्तों ये लैक्टोमीटर के द्वारा नापी जाती है दूध की शुद्धता। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, व्हिपिंग क्रीम को मथने से दूध का कौन सा रूप बनता है? व्हिपिंग क्रीम को मथने से दूध का कौन सा रूप बनता है? तो दोस्तों वो बनता है मक्खन, मक्खन बनता है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मक्खन। आगे देखिए, दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करते हैं। दूध का आपेक्षित यानी कि आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है लैक्टोमीटर। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, लैक्टोमीटर। आगे देखिए, दुग्ध दोहनशाला में बर्तनों के स्वच्छताकरण का मुख्य कारण है। दुग्ध दोहनशाला में बर्तनों के स्वच्छताकरण का मुख्य कारण है, तो दोस्तों वो मुख्य कारण क्या है?
यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, वो मुख्य कारण है दोस्तों सूक्ष्म जीवों को मारना, सूक्ष्म जीवों को मारना। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे दूध दोहन के बारे में सत्य कथन है, दूध दोहन के बारे में सत्य कथन है तो वो कौन सा है? यहाँ पर देखिए दूध की आखिरी धारों एवं शाम के दूध में वसा की मात्रा अधिक होती है। दूध की आखिरी धारों एवं शाम के दूध में वसा की मात्रा अधिक होती है। गाय के दूध बाईं ओर से निकलना चाहिए, बिल्कुल सही है। दोहन अंतराल 12 घंटे का होना चाहिए, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे गाय के दूध में वसा के क्रिस्टलीकरण की गणना करने की विधि निम्नलिखित में से कौन सी हो सकती है? गाय के दूध में वसा के क्रिस्टलीकरण की गणना करने की विधि निम्न में से कौन सी हो सकती है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों N M R, N M R. तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए इक्यावन नंबर का प्रश्न है, दुग्ध संरचना में निम्न में से किस तत्व का सबसे अधिक प्रतिशत होता है? बताइए। दुग्ध संरचना में निम्न में से किस तत्व का सबसे अधिक प्रतिशत होता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पानी का, ठीक है, पानी नब्बे प्रतिशत होता है। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे दुग्ध पाश्चुरीकरण की निम्न ताप दीर्घकाल विधि में दूध को गर्म किया जाता है। दुग्ध पाश्चुरीकरण की निम्न ताप दीर्घकाल विधि में दूध को गर्म किया जाता है। तो दोस्तों ये गर्म किया जाता है 145 डिग्री फारेनहाइट पर 30 मिनट तक गर्म किया जाता है। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से किस दुग्ध दोहन विधि में पशु को कष्ट का अनुभव नहीं होता? बताइए पशु कौन सी दूध दोहन विधि में पशु को कष्ट का अनुभव नहीं होता? राइट आंसर हो जाएगा वो है पूर्ण हस्त दोहन विधि। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से किसका कर्ण आकार दूध में सबसे बड़ा होता है? निम्न में से किसका कर्ण आकार दूध में सबसे बड़ा होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों वसा ग्लोब्यूल। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे स्कम्ड दूध के दही में प्रोटीन का प्रतिशत होता है। स्कम्ड दूध के दही में प्रोटीन का प्रतिशत होता है तो ये होता है दोस्तों 3.3 से 3.5 प्रतिशत तक होता है। तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। छप्पन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों यहाँ पे मशीन द्वारा दुग्ध दोहन विधि का लाभ है। मशीन द्वारा दुग्ध दोहन विधि का जो लाभ है वो क्या है? दोस्तों लाभ के बारे में पूछा गया है तो लाभ देखिए, स्वच्छ दूध उत्पादन बिल्कुल सही है, कम श्रमिकों की आवश्यकता बिल्कुल सही है, अधिक दूध देने वाले पशुओं में दुग्ध दोहन आसानी से होगा, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट आगे देखिए, गाय के शुद्ध दूध का अपेक्षित घनत्व है, अपेक्षित घनत्व है तो वो कितना है? तो दोस्तों वो है एक पॉइंट जीरो दो आठ। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दूध को रेनेट नामक पदार्थ के साथ गर्म करके कौन सा डेयरी उत्पाद बनाया जाता है? दूध को रेनेट नामक पदार्थ के साथ गर्म करके कौन सा डेयरी उत्पाद बनाया जाता है? तो दोस्तों वो डेयरी उत्पाद बनाया जाता है कौन सा? पनीर। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही, पनीर। आगे देखिए, दूध का औसत क्वथनांक क्या है? दूध का औसत क्वथनांक क्या है? तो दोस्तों वो क्वथनांक है सौ से एक सौ एक डिग्री सेल्सियस, सौ से एक सौ एक डिग्री सेल्सियस, ठीक है। आगे देखिए, ऋतुमयी भैंस में गर्भाधान का उत्तम स्थान चिन्हित कीजिए। ऋतुमयी भैंस में गर्भाधान का उत्तम स्थान चिन्हित कीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सर्विक्स। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सर्विक्स। आगे देखिए, ताजे दूध में प्राकृतिक अम्लता का प्रतिशत होता है। ताजे दूध में प्राकृतिक अम्लता का प्रतिशत होता है तो दोस्तों ये होता है जीरो पॉइंट बारह से जीरो पॉइंट अट्ठारह प्रतिशत, ठीक है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, खारी पानी वाले, खारी पानी वाले स्थानों पर दुग्ध बर्तनों की सफाई में प्रयुक्त होता है। खारे पानी वाले स्थानों पर दुग्ध बर्तनों की सफाई में प्रयुक्त होता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों ट्रेटा फास्फेट। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए, गाय का दूध निकालने के बाद उसके थनों को डुबाना चाहिए। गाय का दूध निकालने के बाद उसके थनों को डुबाना चाहिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों तुरंत डुबाना चाहिए। यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, दूध का संगठन प्रभावित होता है। दूध का संगठन प्रभावित होता है दोस्तों, ये प्रभावित होता है पशु की जाति पर, ब्यांत की अवस्था पर, ऋतु परिवर्तन पर। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी पर दूध का संगठन है वो प्रभावित होता है। नेक्स्ट आगे देखिए, यहाँ पे दूध को हिमांक कितना होता है बताइए। दूध का हिमांक कितना होता है दोस्तों? दूध का हिमांक होता है माइनस जीरो पॉइंट पचपन degree Celsius, minus zero point पचपन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है।
आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दूध का अपेक्षित सॉरी आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करते हैं। सही, ये तो सभी को पता है लैक्टोमीटर में। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, दुग्ध स्राव को जाना जाता है। दोस्तों दुग्ध दुग्ध स्राव को जाना जाता है तो दोस्तों ये लैक्टोजेनेसिस जाना जाता है दोस्तों। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, गाय के दूध का पीएच मान होता है, गाय के दूध का पीएच मान होता है तो दोस्तों ये होता है 6.4 से 6.6। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भैंस का दूध का अच्छा स्रोत है, भैंस के दूध का अच्छा स्रोत है तो दोस्तों ये है, बताइए, भैंस के दूध का अच्छा स्रोत है तो वो है कैल्शियम और फास्फोरस, कैल्शियम और फास्फोरस है, ये भैंस के दूध का अच्छा स्रोत है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दूध के प्राकृतिक अम्लता के कारक हैं, दूध के प्राकृतिक अम्लता के कारक हैं तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है फास्फेट, साइट्रेट लवण, एलुमिन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, खीस पिलाना यानी कि खीस कोलेस्ट्रम के लिए आवश्यक है, खीस पिलाना किसके लिए आवश्यक है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है रोग रोग प्रतिरोधकता को बढ़ाने के लिए आवश्यक है खीस पिलाना। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संरचना में निम्न में से किस तत्व का सबसे अधिक प्रतिशत दुग्ध होता है? बताइए, दूध में दोस्तों सबसे ज़्यादा जो तत्व है वो किसका होता है? ये तो मैंने बताया था पानी का होता है दोस्तों। तो यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दुग्ध शर्करा है तो दोस्तों वो है लैक्टोज, बताया था मैंने अभी आपको, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, दूध और क्रीम के मिश्रण से बना उत्पाद जिसमें कम से कम 10.5% दूध वसा हो कहलाता है। बताइए दोस्तों, दूध और क्रीम के मिश्रण से बना उत्पाद जिसमें कम से कम 10.5% दूध वसा हो कहलाता है तो वो क्या कहलाता है? तो दोस्तों वो आधा और आधा कहलाता है। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एच टी एस टी पाश्चुकरण विधि में कौन से जीवाणु मारने के लिए सूचक के रूप में प्रयोग किया जाता है? एच टी एस टी पाश्चुरीकरण विधि में कौन से जीवाणु मारने के लिए सूचक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एम ट्यूबरक्लोसिस, एम ट्यूबरक्लोसिस। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दूध दोहने की सर्वोत्तम विधि है, दूध दोहने की सर्वोत्तम विधि है तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों फिस्टिंग विधि।
यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, फिस्टिंग विधि। आगे देखिए, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें दूध को उच्च तापमान तक गर्म किया जाता है? उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें दूध को उच्च तापमान तक गर्म किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें पाश्चुरीकरण। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पाश्चुरीकरण। आगे देखिए, एक ग्रंथि सिस्टम में दूध एकत्रित करने की क्षमता होती है। एक ग्रंथि सिस्टम में दूध एकत्रित करने की क्षमता होती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें 500 से 600 ग्राम होती है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हार्मोन जिसे दूध देना शुरू करने के लिए जारी करने की आवश्यकता होती है, बताइए वह हार्मोन कौन सा है जिसे दूध देना शुरू करने के लिए जारी करने की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें ऑक्सीटोसिन। ठीक है, ऑक्सीटोसिन। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे H T S T, H T S T दुग्ध पाश्चुरीकरण की विधि में दूध को गर्म करते हैं। तो दोस्तों दूध को गर्म करते हैं तो दोस्तों बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह मिनट के लिए वो गर्म करते हैं। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे घी को दानेदार बनाने के लिए पशुओं को कौन सी खल खिलाई जाती है? बताइए, घी को दानेदार बनाने के लिए पशुओं को कौन सी खल खिलाई जाती है? तो दोस्तों पशुओं को नारियल की खली है वो खिलाई जाती है। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे दूध के गंदे बर्तनों में सबसे पहले रहने वाला जीव कौन सा है? तो दोस्तों वो जीव है स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, दूध देने की प्रक्रिया में कौन सा हार्मोन महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों वो हार्मोन महत्वपूर्ण है ऑक्सीटोसिन। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, डेयरी पशुओं का उत्पादक जीवन होता है। डेयरी पशुओं का उत्पादक जीवन होता है तो दोस्तों ये होता है कितने वर्ष? तो दोस्तों ये होता है दस वर्ष तक। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए, दूध अवशीतन केंद्र पर दूध का ताप रखा जाता है। दूध अवशीतन केंद्र पर दूध का ताप रखा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चार डिग्री सेल्सियस पर। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, स्वच्छ दूध उत्पादन के लिए सूचक जीवाणु है। स्वच्छ दूध उत्पादन के लिए सूचक जीवाणु है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है कौन सा? तो वो है स्ट्रेप्टोकोकाई। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सामान्य दुग्ध निर्माण, सामान्य दुग्ध कौन सा निर्माण किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है एल्यूमिनियम तथा उसकी मिश्रित धातु से। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, स्वच्छ दूध उत्पादन हेतु किस प्रकार का दुहाई बर्तन सर्वोपरि होता है? दुग्ध उत्पादन हेतु किस प्रकार का दुहाई बर्तन सर्वोपरि होता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है डोम्ड बुकेट, डोम्ड बुकेट। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, छाछ किसके निर्माण से प्राप्त होने वाला एक तरल उत्पाद है? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, छाछ है किसके निर्माण से प्राप्त होने वाला एक तरल उत्पाद है? तो दोस्तों मक्खन। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दूध या क्रीम में वसा के प्रतिशत को वांछित मानक तक बढ़ाने या घटाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? दूध या क्रीम में वसा के प्रतिशत को वांछित मानक तक बढ़ाने या घटाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसको कहा जाता है मानकीकरण। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, मानकीकरण कहा जाता है दोस्तों। आगे देखिए, अयन से प्राप्त दूध के किस भाग में जीवाणुओं की संख्या सबसे अधिक होती है? अयन से प्राप्त दूध के किस भाग में जीवाणुओं की संख्या सबसे अधिक होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अग्रिम दूध। यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अग्रिम दूध। आगे देखिए, निम्न में से कौन पशु उत्पाद में आता है? कौन पशु उत्पाद में आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पशु उत्पाद में दोस्तों मखनिया दूध है वो आता है। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दूध में स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस द्वारा कितना लैक्टिक अम्ल पैदा किया जाता है? दूध में स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस द्वारा कितना लैक्टिक अम्ल पैदा किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एक पॉइंट पाँच प्रतिशत। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सोलह सोलह डिग्री सेल्सियस पर सामान्य संपूर्ण दूध का औसत विशिष्ट गुरुत्व क्या है? सोलह डिग्री सेल्सियस पर सामान्य संपूर्ण दूध का औसत औसत विशिष्ट गुरुत्व क्या है? तो दोस्तों वो है इसमें एक पॉइंट जीरो थ्री टू। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताऊं तो देखिए सोलह डिग्री सेल्सियस पर सामान्य संपूर्ण दूध का औसत औसत विशिष्ट गुरुत्व है वो है दोस्तों यहाँ पे एक पॉइंट ज़ीरो थ्री टू है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, प्रशीतन इकाई में दूध को किस तापमान पर ठंडा एवं भंडारित किया जाता है? तो दोस्तों वो है चार से पाँच डिग्री से। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा अवयव दही में नहीं पाया जाता? तो दही में नहीं पाया जाता तो दोस्तों इसमें यूरिया है वो नहीं पाया जाता, लैक्टो, कैल्शियम और फास्फोरस पाया जाता है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, नवजात बछड़े को खीस पिलाना चाहिए क्योंकि इसमें होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है बताइए। अच्छा प्रश्न है दोस्तों, इसमें एंटीबॉडीज होती है दोस्तों। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गाय के दूध के दोहन की सर्वोत्तम विधि है, तो दोस्तों वो है सर्वोत्तम विधि है सूखे हाथ द्वारा, ठीक है, ये सर्वोत्तम विधि है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा वो है डी नंबर का ऑप्शन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्राय लोग क्या करते हैं कि गीलो हाथ, गीले हाथों से दूध निकालते हैं, ठीक है। थनों को गीला करने के लिए कभी-कभी तेल, मक्खन या लार का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और ऐसा करने से जो थन की है वो त्वचा है वो भी फट जाती है दोस्तों, ठीक है। तो दूध निकालने हेतु सूखे हाथ द्वारा ही निकालना अच्छी विधि है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। तो दोस्तों इसी के साथ मैंने आपको ये तीसरा नंबर का जो चैप्टर है वो कंप्लीट करवा दिया है। कल मैं आपको चौथा नंबर का चैप्टर करवाऊंगा और रोजाना आपको मेरे साथ में चलना है। आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, पशु पशु परिचर पशुपालन भाग ब टॉपिक वाइज प्रश्न के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिलेगा, तो आप वहाँ जाकर पिछली क्लासें हैं वो जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।